tmc सांसद mahua moitra पर पैसे लेकर संसद में सवाल पूछने का आरोप लगा है। बीजेपी सांसद निशिकांत दुबे के लगाए गए आरोपों के बाद से राजनीतिक बयानबाजी तेज हो गई है और दोनों के बीच एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप का दौर जारी है। फर्जी डिग्री वाले बयान पर निशिकांत दुबे ने महुआ को एक बार फिर घेरते हुए कहा कि अब अहम सवाल उनकी डिग्री या अडानी समूह का नहीं है, बल्कि ये है कि क्या मोइत्रा ने पैसे के लिए संसद में सवाल पूछे थे या नहीं। निशिकांत दुबे ने महुआ को घेरते हुए कहा कि चंद पैसे के लिए महुआ ने अपना जमीर बेच दिया। वैष्णव द्वारा निशिकांत दुबे को लिखे गए पत्र पर mahua moitra ने प्रतिक्रिया दी थी। उन्होंने पलटवार करते हुए एक्स पर लिखा था कि झूठ कौन बोल रहा है। दो दिन पहले फर्जी डिग्री वाले ने कहा कि एनआईसी ने पहले ही जांच एजेंसी को दुबई लॉगिन सहित विवरण दे दिया है। अब अश्विनी वैष्णव कहते हैं कि यदि लोकसभा या एथिक्स कमेटी द्वारा पूछा गया तो एनआईसी भविष्य में जानकारी देगा। महुआ ने केंद्रीय मंत्री के पत्र को हास्यास्पद बताते हुए ये भी लिखा कि वो इंतजार कर रही हैं कि फर्जी निशिकांत दुबे के कथित तौर पर एयरपोर्ट के एटीसी रूम में अवैध रूप से घुसने के मामले में कब जांच होगी। उन्होंने कहा कि मुझ पर हमला करने के लिए बीजेपी का स्वागत है, लेकिन अडानी और गोड्डा शायद सर्वश्रेष्ठ रणनीतिकार नहीं है। जिसके बाद बीजेपी सांसद निशिकांत दुबे ने महुआ पर कई सवाल दाग दिए। ट्वीट करते हुए लिखा कि सवाल संसद की गरिमा, राष्ट्रीय सुरक्षा और सांसद के औचित्य, भ्रष्टाचार और अपराध के बारे में है। उन्हें जवाब देना होगा कि क्या एनआईसी की मेल दुबई में एक्सेस की गई थी, क्या पैसे के बदले सवाल पूछे गए थे, विदेश यात्राओं के लिए किसने खर्च उठाए। बीजेपी सांसद ने कहा कि उन्हें जवाब देना होगा कि क्या उन्होंने अपनी यात्राओं के लिए लोकसभा अध्यक्ष और विदेश मंत्रालय की अनुमति ली थी। उन्होंने कहा कि अब सवाल अडानी, डिग्री या चोरी का नहीं, देश को गुमराह कर भ्रष्टाचार करने का है। बीजेपी सांसद ने कहा कि डिग्री वाली चंद पैसे के लिए जमीर बेच रही है, देश बेच रही है। बता दें कि ये पूरा विवाद तब खड़ा हुआ जब बीजेपी सांसद निशिकांत दुबे ने स्पीकर को पत्र लिखकर tmc सांसद के खिलाफ कैश फॉर क्यूरी सबूत देने का आरोप लगाया। उन्होंने दावा किया कि सबूत वकील जय अनंत देहाद्रई द्वारा दिए गए थे। अब इस मामले में संसद के एचआर समिति ने निशिकांत दुबे और अधिवक्ता देहाद्रई दोनों को 26 अक्टूबर को आरोपों के मौखिक साक्ष्य देने के लिए बुलाया है।